Hello everyone, myself Vinay Singh. आज coordination compound का हम लोग थर्ड लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आप कृपया मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे पुराने वीडियो को देख कर आएँ, क्योंकि आज ये बेसिक ऐसा है कि ये इलेवंथ क्लास में भी काम आएगा और ट्वेल्थ क्लास में भी काम आएगा। तो मुझे आईयूपीएसी कोऑर्डिनेशन को लिखने के लिए क्या है ना कि हमें ये सब बेसिक चीज़ें पहले से मालूम होना चाहिए, किस पे कितना चार्ज होता है और किस पे क्या ना कि हम लोग क्या चीज़ें ऐड करते हैं। तो मैंने इसमें क्या ना कि हेडिंग के तौर पे naming of ligands, naming of ligands में स्पेशली क्या है ना कि जब आपका लिगेंड्स आएगा और जिसके स्पेलिंग में क्या है ना कि ई आएगा, तो मॉडर्न आईयूपीएसी यानी आईयूपीएसी के रिकमेंडेशन के हिसाब से 1993 रिकमेंडेशन आईयूपीएसी के हिसाब से, यानी जिसके भी लेटर में ई आएगा तो उस ई को रिप्लेस कर देंगे हम ओ से, जिसमें भी ई आएगा लिगेंड्स में उसको रिप्लेस कर देंगे ई से। तो देखो जैसे एग्जांपल के तौर पे सबसे पहले हमारे पास क्या है ना, याद करने का मैंने शॉर्ट ट्रिक बनाया है। जैसे हैलोजन फैमिली है, तो हैलोजन फैमिली में हमारे पास क्या क्या आता है बेटा, यानी फ्लोरीन आता है, क्लोरीन आता है, ब्रोमीन आता है, आयोडीन आता है। तो जनरली क्या ना कि जब इस पर चार्ज आएगा एफ माइनस, तो इसको आप क्या लिखते हो, फ्लोराइड लिखते हो। तो जब इसको लिगेंड्स के में नेम लिखा जाएगा तो इसका नाम लिखा जाएगा फ्लोराइडो, यानी ई को रिप्लेस कर दोगे ओ से। वैसे ही क्या ना क्लोराइड है, तो क्लोराइड का ई रिप्लेस कर दोगे ओ से, तो नाम क्या हो जाएगा, क्लोराइडो हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, ब्रोमाइड, तो इसका रिप्लेस कर दोगे ब्रोमाइडो से। ओके, तो जितने भी ई वाले हैं उसको रिप्लेस कर दोगे ओ से। देखो नेक्स्ट क्या ना कि मेरे पास सल्फेट है, सल्फेट पे क्या चार्ज होता है, टू माइनस होता है। तो मेरे को कोऑर्डिनेशन की आईयूपीएसी लिखने के लिए सबका चार्ज मालूम होना जरूरी है। तो इसको क्या ना कि नॉर्मली हम लोग सल्फेट पढ़ते हैं और इस पे कितना चार्ज होता है, दो चार्ज होता है। आखिरी में क्या लिख दोगे, ओ कर दोगे, तो क्या हो जाएगा, सल्फेटो। तो देखो इनको क्या ना एक फैमिली वाइज याद करो, यानी पहले क्या था, सल्फेट था, फिर क्या हो गया इसमें, यानी टू माइनस हो गया, यानी एसओ थ्री टू माइनस, तो नाम बेटा क्या हो गया यहाँ पर, सल्फाइटो हो जाएगा। अब क्या ना देखो सारे ऑक्सीजन हट जाएगा, तो नाम क्या हो जाएगा, सल्फाइड होगा, और ई रिप्लेस कर दोगे ओ में, तो क्या हो जाएगा, सल्फाइडो हो जाएगा। ओके, तो इनको एक फैमिली से याद करो। पहले सल्फेट है, एसओ फोर टू माइनस आएगा, फिर क्या आएगा, सल्फाइट आएगा, स्पेलिंग आई टी आएगा, एसओ थ्री टू माइनस आएगा, फिर क्या आएगा, सल्फाइड आएगा, एच टू माइनस आएगा। इन सबको रिप्लेस कर दोगे, इन सबको बेटा रिप्लेस कर दोगे ई से ओ को रिप्लेस कर दोगे। ओके, अब जरा देखो इसमें स्पेशली क्या है ना कि नेक्स्ट हम लेते हैं कार्बोनेट है, तो जनरली कार्बोनेट पे क्या होता है, सी ओ थ्री टू माइनस होता है। तो कार्बोनेट में स्पेलिंग ई हटा दोगे ओ से, तो नाम क्या हो जाएगा, लिगेंड्स का पर्टिकुलर कार्बोनेट हो जाएगा। ओके, अब देखो ये चारों क्या है ना एक फैमिली में याद करो, चारों इनको एक फैमिली वाइज याद किया जाए। जैसे क्या ना कि नाइट्रेट है तो N O three minus one charge होता है, तो नाइट्रेट में ए टी ई आएगा और लिगेंड्स में क्या कर दोगे, ई को रिप्लेस कर दोगे ओ से, तो बेटा नाम क्या हो जाएगा, नाइट्रेटो हो जाएगा। नीचे क्या आएगा हमारे पास, नाइट्राइट है समझो, तो नाइट्राइट स्पेशली क्या होता है हमारे पास, आई टी आएगा, ई को रिप्लेस कर दोगे ओ से, तो क्या नाम हो जाएगा, नाइट्राइटो हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास बेटा क्या है, एन थ्री माइनस है, इसको पढ़ते हैं नाइट्राइट पढ़ते हैं, ई रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, नाइट्राइटो हो जाएगा। ऐसे ही हमारे पास देखो एक और आता है जिसका नाम है अजाइड आता है, तो अजाइड पर N three minus one charge होता है, ई रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, अजाइड हो जाएगा। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है ना, ओ एच माइनस है, तो इसको हम लोग पढ़ते हैं हाइड्रोक्साइड, तो लिगेंड्स में क्या पढ़ोगे, इसको हाइड्रोक्साइडो पढ़ोगे, या इसको नए पैटर्न पे क्या पढ़ते हैं, हाइड्रोक्सो पढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास बच्चे क्या है, ओ पर टू माइनस है, तो ओ पर टू माइनस है तो जनरली इसको ऑक्साइड पढ़ा जाता है, तो इसको ई रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, ऑक्साइडो हो जाएगा, या इसी को जनरल पैटर्न पे ऑक्सो पढ़ते हैं। डन। अब जरा देखो इसी के परिवार में क्या है ना, ओ टू माइनस टू आता है, इसको पढ़ते हैं पेरोक्साइड पढ़ते हैं, तो पेरोक्साइड को हटा दोगे तो क्या हो जाएगा, पेरोक्सो हो जाएगा। सिंपली फंडा ये है कि ई हटाओ ओ चिपकाओ, ई हटाओ ओ चिपकाओ। जैसे देखो इसको क्या पढ़ते हैं, साइनाइड, तो नॉर्मली क्या है ना, साइनाइड है तो इसको साइनो पढ़ोगे या फिर साइनिडो पढ़ोगे। ओके, ये नॉर्मली क्या है ना, हाइड्राइड होता है, तो इसका ई रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, हाइड्राइडो हो जाएगा। नेक्स्ट देखो ये सब क्या ना इंपॉर्टेंट है, जितना मैं स्टार बना देता हूं क्योंकि ये सब क्या ना फ्रीक्वेंटली आपके आईयूपीएसी में सबसे ज्यादा दिखता है। तो C two O four two minus है, तो जनरली क्या है ना, इसको ऑक्सैलिक एसिड से लिया गया, तो इसको क्या पढ़ोगे, ऑक्सलेट, और ई रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, ऑक्सलेट हो जाएगा। ठीक है, इसमें क्या ना कि अगर एस कहीं लग जाता है तो एस के लिए वर्ड यूज करते हैं थियो, तो इसका नाम हो जाएगा थियो साइनेटो। तो इसका जनरली नाम अगर लिखोगे पुराने पैटर्न पे तो थियोसाइनाइड पढ़ते हैं, तो ई को रिप्लेस कर दोगे ओ से तो क्या हो जाएगा, थियोसाइनेटो हो जाएगा। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है ना कि ये ग्लाइसिनेटो है, ये भी क्या है ना कि इंपॉर्टेंट है। इसको देखो जनरली क्या है ना कि शॉर्ट में जी एल वाई लिखता है, इसका छोटा सा पार्ट लेता है जी एल वाई, और ऑक्सलेटो का शॉर्ट में क्या लेता है, ओ एक्स लेता है। डन, क्योंकि पेपर में क्या ना कभी कभी आपको ये पूरा नहीं दिखेगा, ये ओ एक्स दिखता है और ये जी एल वाई दिखता है सिंपली। तो जी एल वाई का मतलब ग्लाइसिनेटो है, ओ एक्स का मतलब ऑक्सलेटो है। ओके, इसको भी आप नोटिस कर लें, इसको पढ़ते हैं एस टू ओ थ्री, फिर आ गया एस दैट इज थियोसल्फेटो। ओके, अब जरा देखो इसमें क्या ना कि फंडा ये था कि आपका मेरा बताने का पर्पज ये था, मेरा मोटिव ये है कि आप इसको क्या ना कि स्पेशली चार्ज भी याद रखना जरूरी है। अगर आपको चार्ज याद नहीं होगा तो इनको क्या ना कि क्वेश्चन में आप कर नहीं पाएंगे, यानी मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर आप निकालने में मुश्किल फेस करेंगे। तो ये कहना कि एक बेसिक लेक्चर था, आप इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट लेकर के अच्छे से एक बार विजुलाइज कर लें। कुछ मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया है, आप उसको भी फॉलो करें। बस इसमें फंडा ये है कि ई हटाओ ओ चिपकाओ।
अब देखो कुछ इसके अलावा क्या ना कि जैसे मेरे पास न्यूट्रल लिगेंड्स होते हैं बच्चे, <clears throat> तो न्यूट्रल लिगेंड में स्पेशली क्या ना कि no special ending, no special ending. तो इसमें जितने भी मैंने एग्जाम्पल लिखा है these are the famous example, okay, क्योंकि इसमें जितने भी एग्जाम्पल्स हैं सब फेमस हैं। आपको देखो कैसे लिखना है। इसमें स्पेशली क्या है ना, ई एन आता है, तो ई एन वाले को लिखते हैं, यानी इसका नाम होता है कॉमन में इथाइलिन डाई अमीन होता है। आईयूपीएसी में क्या लिखोगे इसको, ethane one comma two di amine लिखोगे, ओके। इसका स्ट्रक्चर है C H two N H two, C H two N H two, okay. इसमें क्या ना देखो, ये अगर आईयूपीएसी ऑर्गेनिक हिसाब से करोगे तो इसको क्या लिखते हो, एक और दो लिखोगे। दो कार्बन को आईयूपैक में एथ लिखते हैं, सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है तो एन लिखोगे। एक और दो पे एन एच टू लिखा हुआ है तो वन टू लिखोगे। दोनों सिमिलर हैं, जब दो सिमिलर होते हैं तो डाई, तीन सिमिलर होता है तो ट्राई, चार के लिए टेट्रा पेंटा, ऐसे यूज करते हैं, ओके। तो बेटा नेक्स्ट मेरे पास क्या है ना, C six H five N है, तो इसको क्या लिखते हैं, पिरिडीन लिखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, पी एच थ्री को फॉस्फीन लिखते हैं। ये सब क्या है ना, न्यूट्रल लिगेंड्स है। ये सब क्या बेटा, न्यूट्रल लिगेंड्स है, आपको ऐसे याद करना होगा। नेक्स्ट बेटा मेरे पास एच टू ओ, तो एच टू ओ को क्या ना देखो, इसमें वाटर नहीं लिखोगे, क्या लिखोगे, अक्वा लिखोगे। तो जनरली क्या ना देखो, ये सब फेमस है। एच टू ओ का मतलब इसमें कोऑर्डिनेशन में अक्वा लिखा जाएगा। अब देखो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको स्पेलिंग भी याद रखना है। अगर एन एच थ्री आता है तो जनरली कॉमन में क्या पढ़ते हैं इसको, अमोनिया पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, अमोनिया। लेकिन हम इसमें क्या लिखेंगे, डबल एम स्पेलिंग लिखेंगे, अमाइन लिखेंगे इसको, तो इसमें डबल एम स्पेलिंग लिखा जाएगा। बेटा इसमें क्या ना कि स्पेलिंग आपको अच्छे से फोकस करना है। एन एच थ्री वाले में क्या लिखना है, डबल एम स्पेलिंग लिखना है। जनरली कॉमन में इसको अमोनिया पढ़ा जाता है, लेकिन इस वाले कोऑर्डिनेशन वाले में डबल एम स्पेलिंग यूज किया जाएगा। नेक्स्ट बेटा मेरे पास देखो क्या ना कि एनोनाइट्रोसिल है। इसके अलावा क्या है मेरे पास सीओ, इसको स्टार बना लो, क्योंकि ये सब पेपर में क्या ना कि आपको ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड में ज्यादा जो फ्रिक्वेंटली पूछे जाने वाला है, जो मैं स्टार बना रहा हूं इसको आपको क्या ना घोल के पी जाना है, क्योंकि यही सब आपको पेपर में क्या ना कि मैक्सिमम दिखाई देता है। सीओ बोले तो कार्बोनिल होता है बच्चे, इतना क्लियर हो गया। अब देखो इसके अलावा क्या है ना कि पॉजिटिव लिगेंड्स है, तो पॉजिटिव लिगेंड्स में ज्यादातर उतने पॉपुलर नहीं है, लेकिन फिर भी क्या ना कि आप इनसे फेमिलियर हो जाइए। इनके एंडिंग में क्या ना कि हम लोग आई यू एम लगाते हैं। <clears throat> जैसे मेरे पास पहला पॉजिटिव लिगेंड दिया गया है, एनओ प्लस दिया गया है, तो इसको क्या पढ़ते हैं, नाइट्रोसीलियम पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, नाइट्रोसीलियम, या इसी का एक और नाम है नाइट्रोसीनियम नाम है, ओके। लास्ट में क्या लगाओगे, आई यू एम जोड़ दोगे। इसके अलावा बच्चे क्या ना कि देखो नाइट्रोजन जब चार बॉन्ड बनाता है तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, और इसी केस में क्या ना इसको आई यू एम लिखते हैं, <coughs> ओके। जैसे क्या ना कि देखो इस वाले को हम लोग लिखते हैं N H two N H two, तो बेटा इसका नाम आता है हाइड्राजीन आता है।
इसका नाम आता है हाइड्राजीन। ओके, अब यहाँ पर क्या ना NH3 आ गया, तो नाइट्रोजन ने क्या ना कि चार बॉन्ड बना लिया, तो चार बॉन्ड जब बनाएगा तो इसका नाम लिखोगे हाइड्राजीनियम लिखोगे। डन। अब देखो NO2 प्लस है तो इसका नाम बेटा क्या आएगा, नाइट्रोनियम आएगा। ओके, तो इसमें क्या ना कि मैं आपको स्टार बना देता हूं कि कौन कौन से आपको बोर्ड में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से याद रखना है। तो देखो न्यूट्रल वाले में इनको तो आप स्टार बना लीजिए, पानी वाले को स्टार बना लीजिए, तो पानी को क्या ना इसमें पानी नहीं लिखा जाएगा, अक्वा लिखेंगे बेटा, क्या लिखेंगे, अक्वा। NH3 वाले में डबल एम स्पेलिंग याद करना है, CO वाले में क्या है ना कार्बोनिल। ओके, ये सब पे क्या है ना न्यूट्रल चार्ज है, ये चार स्पेशल है समझो, एथेन वन टू डायमीन, इसके अलावा अक्वा, इसके अलावा तुम्हारे पास डबल एम स्पेलिंग वाला, फिर इसके बाद CO का कार्बोनिल। नेगेटिव लिगेंड्स में देखो मैं आपको स्टार बना देता हूं, जितने भी हैलोजन्स हैं ये आपको तो अच्छे से याद ही रखना है। सब पे खास बात क्या है, माइनस सिक्स चार्ज होता है। इसके अलावा बच्चे देखो क्या ना कि आपके पास सी ओ थ्री टू माइनस होता है, N O three minus one, N O two minus one, ये आपके जो स्टार बना देता हूं, देखो ये वाला स्टार बना लो, ये स्टार बना लो, ये स्टार बना लो, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा क्या ना हाइड्रोक्साइड वाले में, इसके अलावा आपके पास ओ टू माइनस है और ओ टू टू माइनस है, ये साइनाइड हो गया, इसके अलावा सी टू ओ फोर हो गया, इसके अलावा जी एल वाई ग्लाइसिनेट हो गया। इतना कहना कि आपके बोर्ड के एग्जाम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज़्यादा आपको पूछे जाते हैं। ओके, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बेटा कुछ इसमें हम लोगों ने प्रॉब्लम प्रैक्टिस को डिस्कस कर लेते हैं, जितना हम लोगों ने अभी बेसिक को चार्ज वाले को डिस्कस किया है। तो <clears throat> Coordination compound की कैसे आईयूपीएसी लिखेंगे, तो देखो ये सब तुम्हारे पास मैंने प्रॉब्लम प्रैक्टिस लिख दिया है। देखो इसको कैसे स्टार्ट करते हैं, तो क्या ना कि मैंने इसमें रूल को पहले अपने पुराने वीडियो में मेंशन कर दिया है, कृपया आप उसको अच्छे से विजिट कर लें। फिर भी देखो अगर आप नए हैं तो कैसे इसको स्टार्ट कर सकते हो इजी तरीके से। तो पहले क्या ना कि हम कोऑर्डिनेशन को आइडेंटिफाई करते हैं कि कॉम्प्लेक्स कैटायन है कि एनायन क्या है। तो देखो अगर पहले लिखा गया है तो बाय कन्वेंशन क्या होता है ना कि जो पहले लिखता है जो भी सॉल्ट होता है, जैसे देखो बेसिक ये होता है, आओ थोड़ा बेसिक फील करो, जैसे NaCl लिखा गया है तो NaCl पे क्या आएगा, मतलब Na पे प्लस आएगा, Cl पे माइनस आएगा। तो जो पहले लिखा जाता है उस पर प्लस चार्ज होता है, जिसे कैटायन कहा जाता है। ठीक है, तो देखो ये भी क्या ना कि थोड़ा ये कॉम्प्लेक्स जैसे दिख रहा है तो डरने की आवश्यकता नहीं है। ये क्या आपको दिखेगा प्लस की तरह, बाद वाला क्या दिखेगा माइनस की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो अब जरा देखो, अब इसमें भी कहना कि ये सेंट्रल मेटल एटम है और इसके अलावा जितने भी पार्ट आपको दिखते हैं ये सारे के सारे लिगेंड्स कहलाते हैं। अब कहना कि मुझे इसकी आईयूपीएसी लिखना है, तो इन आईयूपीएसी में क्या ना कि पहले आपको लिगेंड्स को लिखना होगा। अब लिगेंड्स भी क्या ना कि एक से जब ज्यादा आता है तो क्या फॉलो करोगे, अल्फाबेटिकल रूल को फॉलो किया जाता है। इसको फॉलो करोगे बेटा, अल्फाबेटिकल फॉलो करोगे। तो अभी देखो मैंने क्या ना कि H2O को कोऑर्डिनेशन में क्या लिखवाया है, अक्वा लिखवाया है, और अमोनिया वाले में क्या ना कि डबल एम स्पेलिंग लिखते हो। तो अब जरा देखो अक्वा है और तुम्हारे पास अमीन है समझो। तो पहला लेटर देखो जब सेम आ गया तो दूसरे वाले के पास जाओगे, दूसरे वाले में देखो क्यू है और इसमें क्या है ना एम है समझो, तो हम एम को पहले अल्फाबेटिकल में प्रेफरेंस देंगे, ओके, क्योंकि ए बी सी डी में एम पहले आता है। तो क्या लिखोगे इसमें, <clears throat> तीन है ना, तो तीन के लिए क्या यूज करेंगे, ट्राई वर्ड यूज करेंगे। बेटा इसकी आईयूपीएसी कुछ ऐसे लिखी जाएगी, ट्राई अमीन, ओके। अब पानी कितना है, तीन, तो क्या लिखोगे इसमें, ट्राई अक्वा लिखोगे, ओके, क्या लिखोगे, tri aqua, tri amine tri aqua, okay. अब ये देखो दोनों निपट गए। अब आ जाओ मेटल को, तो मेटल क्या है, क्रोमियम है। क्या मेटल है, क्रोमियम है। तो अगर कॉम्प्लेक्स क्या है ना, कैटायन है समझो, तो मेटल को लिखा जाएगा एज इट इज लिखा जाएगा। जब यही कॉम्प्लेक्स क्या है ना, एनायन आ जाएगा, जैसे देखो दूसरा एग्जांपल है, तब उस केस में मेटल को लिखा जाएगा ए टी ई के फॉर्म में लिखा जाएगा। ओके, क्लियर हो गया सभी को। अब जरा देखो इसमें, तो इस वाले केस में क्या है ना, क्रोमियम को क्रोमियम लिखा जाएगा। अब इसके बाद क्या लिखोगे, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखा जाएगा रोमन नंबर में। तो कैसे निकालोगे, तो जिस मेटल का निकालना होता है ना उसको एक्स मान लेते हो। पानी क्या है, न्यूट्रल है, कोई चार्ज नहीं बेटा, तो इस पर क्या आएगा, जीरो। तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही देगा। अमोनिया भी क्या है ना, न्यूट्रल लिगेंड्स है, तो क्या देगा, जीरो। एक क्लोराइड पे क्या है ना, चार्ज माइनस वन होता है। अभी देखो मैंने अपने प्रीवियस स्लाइड में मैंने क्या ना इसको मेंशन किया है, तो इसलिए इस चैप्टर में क्या ना कि चार्ज मेरे को अच्छे से याद होना चाहिए, तभी क्या ना कि आप ऑक्सीडेशन स्टेट मेटल का निकाल सकते हैं। तो देखो एक क्लोरीन पे कितना चार्ज होता है, माइनस वन, तो ऐसे कितने क्लोरीन है, तीन क्लोरीन है, तो कितना आ जाएगा, माइनस का तीन। अगर इस पर समझो क्या ना ऐसे न्यूट्रल दिया गया है, तो राइट साइड में क्या हम एज्यूम कर लेंगे, जीरो एज्यूम कर लेते हैं। तो अगर जीरो एज्यूम कर लोगे, अब इसको सॉल्व करोगे तो बेटा एक्स की वैल्यू कितना आया, तीन आया। तो क्रोमियम के बाद क्या लिखोगे, यानी क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट आ गया तीन। कैसे फॉलो करोगे, रोमन नंबर में लिखा जाएगा, तीन ऐसे फॉलो करोगे। क्लियर हो गया। अब देखो इसके बाद क्या ना, इसको बोलते हैं बेटा काउंटर आयन। क्या पढ़ते हैं, काउंटर आयन। तो नॉर्मली काउंटर वाला जो भी पार्ट होता है जैसे दिखेगा वैसे उसका नाम लिख दोगे। तो अब देखो क्या लिखोगे इसमें, क्लोराइड लिखोगे। क्या लिखोगे, क्लोराइड। देखो तुम्हारे दिमाग में आता होगा कि यहाँ पर तीन है तो ट्राई क्लोराइड क्यों नहीं लिखा गया, क्योंकि तीन इसलिए नहीं लिखा गया क्योंकि ऑक्सीडेशन में इसका क्या ना, हमने तीन को इंक्लूड कर लिया है, इसलिए क्या ना कि इसमें हम लोग ट्राई यूज नहीं करते हैं। बाकी जो लिगेंड्स वाला पार्ट होता है, लिगेंड्स में आप अगर दो होगा तो डाई लिखोगे, तीन होगा तो ट्राई लिखोगे, चार होगा तो टेट्रा लिखोगे। अंडरस्टैंड हो गया। तो देखो इसका नाम हो गया, फिर से टैली करा लो, tri amine tri aqua chromium third chloride हो गया बच्चे। तो मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि जो नीचे वाले एग्जाम्पल्स हैं आप इसको क्या ना कि वीडियो को पॉज करके अभी आप थोड़ी देर आप करें अच्छे से, फिर क्या ना मैं इसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराता हूँ। ओके।
तो बेटा हम ये मान के चलते हैं कि आपने ये प्रॉब्लम को कर लिया होगा, लेकिन मुझे मालूम है कि आपने किया नहीं होगा। आओ देखो मेरे साथ क्या है, इसका सोल्यूशन जरा कोशिश करते हैं कि आपने सोल्यूशन को इसमें नोटिस किया है। तो देखो इसमें क्या है ना कि आपको पहले ये पहचानना है। देखो इस बार क्या है ना, काउंटर क्या है ना, ये आपके पास कैटायन है, कॉम्प्लेक्स बेटा क्या है, एनायन है इस बार। अब कॉम्प्लेक्स एनायन होता है तो रूल क्या है ना कि थोड़ा बदल जाएगा, स्लाइटली रूल चेंज हो जाएगा। अब देखो जैसे दिखता है वैसे इसको फॉलो करोगे। देखो ये सोडियम है ना, तो क्या लिखोगे इसमें बेटा, सोडियम पहले लिखोगे। फिर वही तरीका है इसमें कि अब तुम्हें देखो दिखता है दो इसमें, लेकिन डाई सोडियम नहीं लिखोगे, क्योंकि ये जो इसका दो है ना वो इसके ऑक्सीडेशन स्टेट में इंक्लूड हो जाएगा। डन हो गया। अब देखो ये वाला बिरादरी अलग होता है, मतलब काउंटर क्या है ना, कोऑर्डिनेशन से अलग होता है। ये जो ब्रैकेट होता है बड़ा वाला, इसको कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहा जाता है। तो जब काउंटर से कोऑर्डिनेशन जाओगे तो स्लाइटली क्या ना कि थोड़ा हम स्पेस देते हैं, बहुत ज्यादा स्पेस नहीं देते हैं, स्लाइटली स्पेस देते हैं, ताकि क्या ना कि दोनों में डिफ्रेंशिएट हो सके कि काउंटर अलग है, कोऑर्डिनेशन का पार्ट अलग है। बच्चे नोटिस कर लिया यहाँ तक। अब जरा देखो, अब आओगे कॉम्प्लेक्स की ओर, तो कॉम्प्लेक्स में क्या ना कि हम लिगेंड्स की नेमिंग पहले लिखते हैं। अब लिगेंड्स की नेमिंग में क्या ना कि एक से ज्यादा लिगेंड्स होते हैं तो वी फॉलो अल्फाबेटिकल ऑर्डर। अब देखो इसमें क्या ना कि ओ दिखता है, एफ टू दिखता है, सी एल टू दिखता है। तो देखो ये ओ भी क्या है, लिगेंड्स है, फ्लोराइड भी क्या है, लिगेंड्स है, क्लोराइड भी क्या है, लिगेंड्स है। तो इसमें क्या ना कि अल्फाबेटिकल फॉलो किया जाएगा। तो ओ को बोला जाता है ऑक्साइड, एफ को बोला जाता है फ्लोराइड। देखो इसमें ओ है, एफ है, तो एफ बाद में आएगा। इसके बाद क्या है ना, देखो ये सी एल दिखता है, तो क्लोराइड में क्या ना सी पहले आ जाएगा, तो सी वाले को हम प्रेफरेंस पहले देंगे। बेटा थोड़ा स्पेस देख लिखोगे, कितने क्लोराइड है, दो, तो क्या लिखोगे, डाइक्लोराइडो लिखोगे। ओके, अब देखो इसमें ई को रिप्लेस कर दोगे बच्चे, क्लोराइडो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यही तरीका मैंने बोला कि ई हटाओ ओ चिपकाओ, ई हटाओ ओ चिपकाओ, या ओ को कॉपी पेस्ट कर दो, तो डाइक्लोरिडो हो गया। या इसी को क्या ना कि किसी किसी मॉडर्न बुक्स में या रेफरेंस बुक को फॉलो करोगे तो उसमें क्या ना कि डाइक्लोरो भी देता है, तो क्लोरो भी एक्सेप्टेड है और डाइक्लोरिडो भी एक्सेप्टेड फॉर्म है। अब बेटा क्या लिखोगे, देखो इसमें फ्लोरो यानी कि एफ पहले आएगा ओ से, तो क्या लिखोगे इसमें डाइफ्लोरिडो। ओके, ई हटा दोगे, ओ से रिप्लेस कर दोगे, तो सोडियम हो गया, डाइक्लोरिडो हो गया, डाइफ्लोरिडो हो गया। अब देखो क्या आएगा ना, ओ आएगा तो ऑक्साइड हो जाएगा बच्चे। तो क्या लिखोगे इसमें, ऑक्साइड या फिर ऑक्साइडो। देखो ऑक्साइड लिखोगे, ई को हटा दोगे ओ से, तो क्या हो जाएगा, ऑक्साइड या फिर ऑक्सो हो जाएगा। अब क्या लिखोगे, देखो इसमें क्रोमेट लिखोगे, क्यों, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स क्या है ना, एनायन है। जब कॉम्प्लेक्स एनायन आएगा तो सेंट्रल मेटल एटम को लिखोगे लास्ट में सफिक्स में या एंडिंग में लिखोगे ए टी ई। तो रूल मैंने क्या ना कि अपने प्रीवियस लेक्चर में मेंशन कर दिया है, उसको जाके विजिट कर लेना। तो इसको लिखोगे क्रोमेट, अगर नॉर्मल क्या ना, स्पेशली जैसे ऊपर एग्जांपल देखो, ऊपर वाले में क्या ना कि क्रोमियम लिखा गया था, आईयूएम लिखा गया था, मेटल रिटर्न एज इट इज। अगर कॉम्प्लेक्स कैटायन होगा और ये क्या ना कॉम्प्लेक्स एनायन है तो मेटल को लिखोगे, एंडिंग में एटी लगा दोगे। अब क्या ना तुम्हारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट की बारी है, कैसे निकालोगे, आओ थोड़ा सा वेरीफाई कर लेते हैं। देखो सोडियम क्या ना कि प्लस वन चार्ज देता है, तो ऐसे कितने सोडियम दिख रहा है मेरे पास, दो, तो दो लिखोगे। क्रोमियम को क्या मान लोगे, एक्स मान लोगे, जिसका निकालना होता है उसको एज्यूम कर लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। ऑक्साइड पे कितना चार्ज होता है, माइनस का टू चार्ज होता है। फ्लोराइड पे क्या चार्ज होता है बेटा, फ्लोराइड पे चार्ज होता है माइनस वन, वैसे दो फ्लोराइड है तो माइनस टू हो जाएगा। क्लोराइड पे कितना चार्ज होता है, माइनस टू, ओवरऑल कितना कर दोगे, जीरो, क्योंकि ये सब के सब क्या है ना कि अगर कुछ भी इसके ऊपर चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल मान लिया जाएगा, जीरो एज्यूम कर लिया जाएगा। <clears throat> अब देखो इसको सॉल्व कर लो तो माइनस टू माइनस टू और माइनस टू माइनस छः हो जाएगा। तो सॉल्व करोगे तो दो में से माइनस छः जाएगा, माइनस का चार जाएगा, उधर जाएगा तो प्लस का फोर हो जाएगा। बेटा ये आ जाएगा फोर आ जाएगा। तो रोमन नंबर में क्या लिखोगे, इसमें फोर लिखोगे। क्लियर हो गया? रोमन नंबर में क्या लिखोगे, फोर लिखोगे। देखो इसमें थर्ड एग्जांपल को क्या ना कि थोड़ा भी बाद में करते हैं, क्योंकि थोड़ा इसमें ईएन है, स्लाइटली इसमें एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। ओके, तो बेटा इसमें क्या ना कि ईएन वाले को अभी थोड़ा सा आखिरी में करते हैं, पहले क्या ना ये एग्जाम्पल थोड़े करते हैं, थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड एग्जाम्पल जो थोड़े आसान वाले हैं। अब देखो जैसे इसको करना है, एन ए थ्री है, सिल्वर है, एच टू ओ थ्री है समझो। ओके, तो इसमें क्या लिखोगे, ट्राई नहीं लिखना है क्योंकि काउंटर आयन है तो जैसे है वैसे लिखना है। तो इसका नाम कैसे लिखा जाएगा बेटा, सोडियम लिखोगे। क्या लिखोगे इसमें, सोडियम लिखोगे, थोड़ा स्पेस दोगे। अब क्या ना देखो इसमें सेंट्रल मेटल एटम से पहले लिगेंड्स को लिखा जाता है। एच टू ओ थ्री देखो पुराने स्लाइड में देखो मैंने इसको क्या लिखवाया है, थियोसल्फेट लिखवाया है। तो लिगेंड्स में क्या है ना, ई को रिप्लेस कर दोगे ओ से, तो बेटा इसमें क्या आएगा, डाई। क्या लिखोगे इसमें, डाई थियोसल्फेट। तो पहले क्या है ना सल्फेट प्रोनाउंसिएशन करो और इसमें क्या है ना ई को रिप्लेस कर दो ओ से, तो क्या हो जाएगा, डाई थियोसल्फेटो, डाई थियोसल्फेटो। अब जरा देखो, अब बेटा सिल्वर जो है ना, सिल्वर का जो लैटिन वर्ड होता है, क्योंकि सिल्वरेट नहीं लिखोगे इसको। अब जो कुछ टेक्निकल जो है, मैंने इसको भी क्या ना कि अपने पुराने लेक्चर में मेंशन किया है, तो सिल्वर को बेटा क्या है ना कि हम अर्जेंटेट लिखते हैं। क्या लिखते हैं, लैटिन वर्ड में। जैसे कि सिल्वर को लैटिन में अर्जेंटेट लिखा जाता है, गोल्ड का अरेट लिखा जाता है, आयरन का फेरेट लिखा जाता है। तो जब ऐसे सिचुएशन आएगा मेटल का तो हम ये वाला वर्ड फॉलो करेंगे। डन हो गया। जैसे लेड का क्या ना प्लम्बेट लिखा जाता है और टीन का स्टैनेट लिखा जाता है, तो उनका हम ये वाला वर्ड कॉपी करेंगे। तो डाईथियोसल्फेटो, अब इसमें क्या लिखोगे, अर्जेंटेट।
ओके, ये भी एटी मिल गया। अब क्या है अगला स्टेप, यानी सिल्वर का ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालेंगे, जरा चेक करते हैं। देखो एक सोडियम कितना चार्ज देता है बेटा, प्लस वन देता है। वैसे कितने यहाँ पर हैं, तीन, ये तीन प्लस एक्स हो जाएगा। थियोसल्फेटो पे कितना चार्ज होता है देख के बता सकते हैं मेरे पुराने वाले स्लाइड में, माइनस का दो चार्ज होता है। तो यहाँ पर कितना है, दो है, तो एक थियोसल्फेट पे माइनस दो, वैसे कितने हैं, दो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर माइनस का टू इंटू टू करोगे तो कितना हो जाएगा माइनस का बेटा फोर हो जाएगा। सॉल्व करोगे तो x की वैल्यू वन निकल के आएगा, तीन माइनस चार उधर जाएगा जीरो, तो यहाँ पर क्या ऑक्सीडेशन स्टेट आ गया, सिल्वर का एक आ गया। ओके, तो यहाँ पर क्या लिख दोगे, फर्स्ट लिख दोगे, रोमन नंबर में लिखना है। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया सभी को। अब जरा देखो इसके बाद क्या है ना कि नेक्स्ट एग्जांपल है, ये देखो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। तो जब कॉम्प्लेक्स कैटायन होगा और जब न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स होगा तो इन दोनों का रूल क्या है ना एक ही जैसे फॉलो करते हैं। रूल का मतलब क्या है ना कि इसमें मेटल को क्या लिखा जाएगा, एज इट इज लिखा जाएगा। क्लियर हो गया? देखो मैं करके दिखाता हूँ कैसे लिखना है। तो देखो इसमें क्या है ना कि F E C O five है, तो सी ओ को क्या बोलते हैं, न्यूट्रल है, कार्बोनिल बोला जाता है बेटा। क्या बोला जाता है, कार्बोनिल। तो इसको क्या लिखोगे, पेंटा कार्बोनिल। क्या लिखोगे बच्चे, इसको पेंटा कार्बोनिल लिखा जाएगा। ओके, अब देखो इसमें क्या है ना कि आयरन है, तो आयरन को क्या है ना कि एज इट इज लिखोगे, आयरन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट लिखोगे, तो जीरो का तो रोमन नंबर जीरो ही आएगा, तो इसको आप एज इट इज लिखोगे। क्लियर हो गया? तो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स हो या कॉम्प्लेक्स कैटायन हो, यानी पांचवें वाले को नोटिस करो और पहले वाले को नोटिस करो। ये देखो दोनों क्या ना कि कॉम्प्लेक्स कैटायन था और ये न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है, तो इन दोनों ही केस में मेटल को हम लोग लिखेंगे एज इट इज, यानी अगर आयरन है तो आयरन लिखोगे, क्रोमियम है तो क्रोमियम लिखोगे। बट ये एग्जाम्पल देखो सेकंड को फोकस करो ताकि एग्जाम्पल से और अच्छा प्रैक्टिकली फील आएगा। यहाँ पर देखो कॉम्प्लेक्स क्या है ना, एनायन था, तो क्रोमियम का नाम क्या लिखा गया बेटा, यहाँ पर क्रोमेट लिखा गया। अंडरस्टैंड आ गया? तो एग्जाम्पल से क्लियरिटी करो, क्योंकि रूल क्या है ना कि भूल जाता है, रूल को गोली मारो क्योंकि रूल याद नहीं रहता है। दस बारह एग्जाम्पल प्रैक्टिस कर लोगे ना तो सारे रूल अपने आप समाहित हो जाएंगे। तो कॉम्प्लेक्स एनायन था तो क्या लिखे, क्रोमेट लिखे। अगर आपके पास कॉम्प्लेक्स कैटायन था तो एज इट इज लिखा जाएगा, या फिर न्यूट्रल भी रहेगा तो एज इट इज लिखा जाएगा। अंडरस्टैंड हो गया? एक और देखो इसमें एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते हैं। सिक्स्थ एग्जाम्पल देखो बेटा, तो सिक्स्थ एग्जाम्पल में आइडेंटिफाई करो। देखो ये बढ़िया एग्जाम्पल था, इसमें आपको और अच्छा फील आएगा। देखो के फोर है तो क्या लिखोगे, पोटेशियम लिखोगे। तो आओ मेरे साथ साथ लिखते चलो, क्या लिखोगे बेटा इसमें, पोटेशियम।
डन। चार नहीं लिखना है क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन में आ जाएगा। अब क्या बारी आएगी? कॉम्प्लेक्स की। कॉम्प्लेक्स में किसको लिखते हैं? लिगेंड्स को पहले लिखते हैं। देखो इसको सीएन को बोलते हैं साइनाइड पढ़ते हैं, तो लिगेंड्स में क्या लिखोगे? साइनिडो लिखोगे या फिर साइनो लिखोगे। तो इसको क्या लिखोगे? हेक्सासाइनो। बच्चे क्या लिखोगे? हेक्सासाइनो लिखोगे, क्योंकि नए वाले पैटर्न में क्या ना कि साइनिडो भी लिखा जाता है और साइनो भी लिख सकते हो, लेकिन मॉडर्न वाले में क्या ना कि साइनो ज्यादा एक्सेप्टेड फॉर्म है, तो साइनो को आप कॉपी करो। और देखो इसमें खास बात यह है कि जब आप कॉम्प्लेक्स लिखते हो तो क्या है ना कि इसमें आपको स्पेलिंग कैपिटल नहीं लिखना है, और ये सारे के सारे क्या ना एक वर्ड में आने चाहिए, इसमें स्पेस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सजेस्ट करता है कि ये बिरादरी क्या है ना एक फैमिली की है। तो ये वाले में और ये वाले में थोड़ा गैप होगा, लेकिन एफ ई सी एन में गैप नहीं देना है। डन हो गया, क्योंकि ये फैमिली क्या ना एक जैसी है, तो इनको एक साथ कंपाइल करके लिखना है। हेक्सासाइनो हो गया या हेक्सासाइनिडो, दोनों नाम एक्सेप्टेड है, दोनों में से आप कॉपी कर सकते हो। हेक्सासाइनो हो गया। अब देखो क्या आएगा, आयरन है, लेकिन कॉम्प्लेक्स क्या है बेटा? एनायन है, तो आयरन को आयरन नहीं लिखोगे, फेरेट लिखोगे। बेटा क्या लिखोगे? फेरेट लिखोगे। तो क्या लिखोगे इसमें? फेरेट। लैटिन वर्ड में आयरन को क्या ना फेरेट वर्ड यूज किया गया था, तो इसका लिखोगे फेरेट लिखोगे। डन हो गया। अब देखो क्या ना ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लो, तो चार पोटेशियम है तो चार मिल गया। एक्स मान लोगे आयरन को, साइनाइड पे क्या चार्ज होता है? माइनस एक, तो ऐसे कितने साइनाइड हैं? छह साइनाइड है, तो चार में से छह गया, माइनस का टू उधर जाएगा, प्लस का टू, तो बेटा इसमें आएगा फेरेट टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा? फेरेट टू आ गया। क्लियर हो गया। देखो आखिरी एग्जांपल भी है, इसको थोड़ा अच्छे से देखो फोकस कर लेते हैं, इसको कैसे करते हैं। अब देखो तो इस पर क्या ना कि इस बार यहां पर कॉम्प्लेक्स पे चार्ज दिया गया है, तो कैसे फॉलो किया जाएगा। हाइड्रोक्साइड है, अक्वा है, तो पहले क्या ना कि अक्वा पहले लिखा जाएगा। कितना पानी है? पांच पानी बेटा है, तो क्या लिखोगे? पेंटा। क्या लिखोगे? पेंटा मतलब पांच को शो कर रहा है। फिर क्या लिखोगे? अक्वा लिखोगे, पेंटा अक्वा हो गया। अब क्या ना हाइड्रोक्साइड है, तो इसको क्या ना हाइड्रोक्सो लिखा जाता है, या इसको क्या ना कि आप हाइड्रो हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्सो भी लिख सकते हो, या इसको देखो पहले क्या लिखो, हाइड्रोक्साइड, और इसको रिप्लेस कर दो ओ से, तो हाइड्रोक्साइडो हो जाएगा। ओके, या हाइड्रोक्सो भी लिख सकते हो इसको, ये भी एक्सेप्टेड फॉर्म है। तो हाइड्रोक्साइडो हो गया। अब क्या आएगा? एफ ई आएगा। देखो इस पे क्या चार्ज है? केटायन का है, तो आयरन को क्या लिखोगे? आयरन की तरह लिखोगे। अगर ये एनायन का पार्ट होता, यानी कि जैसे अगर ये बाद में लिखा होता, जैसे एग्जांपल आप देख सकते हो, लाइक दिस एग्जांपल, काउंटर पहले हो जाए ये बाद में हो जाए, तो मेटल को क्या लिखोगे? ए टी ई के फॉर्म में लिखोगे। अगर ये केटायन है तो एज इट इज लिखोगे। यही मैं कब से आपको समझाना चाहता हूं। डन। तो ये हाइड्रोक्साइड हो गया। अब क्या लिखोगे? आयरन।
अब बेटा आयरन पे कितना आएगा ऑक्सीडेशन स्टेट, ये जरा चेक कर लो। देखो इसको निकाल के चेक कर लेते हैं, वेरीफाई कर लेते हैं। इसमें क्या ना कि एक्स मान लोगे, हाइड्रोक्साइड पर माइनस वन चार्ज होता है, पानी पर जीरो, तो ये जीरो हो गया। अब देखो इस पर चार्ज क्या है ना, दो प्लस, अगर इस पर चार्ज सीन किया गया है, दिखा रहा है समझो, तो हम एज इट इज चार्ज को लिखा दिखा देंगे, तो ये दो हो जाएगा समझो। अब सॉल्व करो तो माइनस वन उधर जाएगा, तो दो प्लस एक, तो बेटा एक्स के वैल्यू कितना आ गया, तीन आ गया। क्लियर हो गया। तो इसमें क्या आएगा, इसमें आंसर बेटा आयरन का थर्ड आएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि आपने यहाँ तक आंसर कंप्लीट किया होगा। अब देखो इसमें एक और थर्ड एग्जाम्पल मैंने इसलिए रखा हुआ है क्योंकि थोड़ा इसमें ई एन एक अलग एग्जाम्पल है। आप देखो इसको कैसे करोगे। <clears throat> तो बेटा इसमें क्या ना कि ये कोबाल्ट, तो कोबाल्ट पे स्पेशली क्या ना कि प्लस तीन ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। तो कुछ को क्या ना कि मैं आपको अलग से मेटल पे कितना चार्ज होता है, अगर आपको निकालने नहीं भी आता है तो मैं इसको शॉर्ट ट्रिक से और अच्छे से आपको याद करा दूंगा। जैसे क्या ना कि आप अलग से फील कर सकते हो, कोबाल्ट जब भी दिख जाएगा तो कोबाल्ट पे तीन प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। प्लेटिनम को अलग से नोटिस कर लो, प्लेटिनम क्या ना कि दो प्लस भी शो कर सकता है और प्लेटिनम क्या है ना चार प्लस शो कर सकता है। वैसे आयरन जो होता है ये टू प्लस शो कर सकता है और एफ ई तीन प्लस शो कर सकता है। निकिल जनरली क्या है ना कि एन आई पर टू प्लस शो करता है। ओके, तो ये सब क्या ना कि आपके पैटर्न है, अगर ये सब आपको याद रहेंगे तो टाइम सेविंग कर लेगा। कोबाल्ट देखो क्या ना कि तुम्हारे सिलेबस में जब भी दिखेगा कोबाल्ट तीन ही आएगा, आप चाहे जो भी एग्जाम्पल करना कोबाल्ट तीन ही शो करेगा। ओके, अब देखो तो इस वाले में ई एन है बेटा, तो ई एन वाले का नाम क्या लिखते हो, एथेन वन टू डाइएमिन लिखते हो। अब देखो ये कहना कि ई एन जो है एक बाइडेंटेट लिगेंड्स है। जब बाइडेंटेट लिगेंड्स होते हैं या एक से जब ज्यादा डोनर साइट है या इसके अंदर भी देखो क्या ना कि दो डोनर साइट है, तो इस वाले केस में क्या ना कि हम इसको लिखते हैं बेटा यहाँ पर, तो बेटा ई एन वाले में क्या ना कि इसमें बीस लिखा जाएगा। अगर दो अगर आ जाएगा यहाँ पर दो के लिए क्या वर्ड यूज करोगे, अलग से देखो इसको मैं मेंशन कर देता हूँ बेटा यहाँ पे अलग से क्या ना है कि अगर ई एन वाले में ई एन वाले को आप अलग से मेंशन कर लो, तुम्हारे सिलेबस में बोर्ड लेवल पे ई एन ही ज्यादा पूछा जाता है। तो इसको देखो क्या है ना, दो के लिए अगर इसका कोफिशिएंट यहाँ पर दो दिखता है तो क्या लिखोगे, वर्ड यूज किया जाएगा बीस लिखा जाएगा। अगर तीन आ जाएगा तो क्या लिखोगे, ट्रेस। चार के लिए वर्ड क्या लिखोगे, टेट्रा किस लिखा जाता है। तो जनरली यहाँ तक का तुम्हें जरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि तुम्हारे सिलेबस में चार और छः का पैटर्न है, ज्यादा तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार होगा या तो छः होगा समझो। पांच के लिए क्या लिखोगे, ये भी अलग से नोट कर लो, पेंटाकिस।
ओके, ये सारे वर्ड यूज किए जाएँगे। मेनली तुम्हारा दो में से काम चल जाएगा, दो के लिए बिस, तीन के लिए ट्रिस वर्ड यूज करते हैं। ओके, अब जरा देखो इसमें तो कैसे स्टार्ट करोगे। इस वाले में देखो क्या है ना, इथेन, तो एबीसीडी के हिसाब से यानी कि आपका ई पहले आएगा कि एफ पहले आएगा, अल्फाबेटिकल फॉलो करेंगे। बेटा इसमें क्या है ना कि आपके पास एबीसीडी के हिसाब से फॉलो करना है समझो। ओके, तो एबीसीडी के हिसाब से ई पहले आएगा समझो, क्या आएगा, ई पहले आएगा। तो क्या लिखोगे इसमें, पहले इसको निपटाओगे, बिस लिखोगे, बिस ब्रैकेट में ethane, ethane one comma two diamine, इसमें सिंगल एम की स्पेलिंग लिखोगे, bis ethane one two diamine हो गया। ठीक है, ये दो शो कर रहा है बिस को, दो क्या शो कर रहा है बिस को, अगर तीन होता तो ट्रिस लिखते हैं। डन। अब क्या है, अब देखो बेटा इसमें क्या ना कि फ्लोराइड है, तो क्या लिखोगे इसमें, डाई, डाईफ्लोराइडो, ओके डाईफ्लोराइडो हो गया। डाईफ्लोराइडो के बाद अब लिखोगे कोबाल्ट। अब कोबाल्ट पे ये चेक करो कितना ऑक्सीडेशन स्टेट है, मैं तुम्हें चेक करके दिखा देता हूँ। देखो जनरली कोबाल्ट पे तीन सौ करता है, एक्स मान लो, ई एन क्या है ना न्यूट्रल है तो जीरो दे देगा। फ्लोराइड कितना माइनस टू, नाइट्रेट देखो मैंने अभी लिखवाया है माइनस वन शो करता है बेटा, तो इसको सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू क्या शो करेगा तीन। तो आप देखो यहाँ पे टैली करा लो, तो डाईफ्लोराइडो हो गया, डाईफ्लोराइडो हो गया, क्या लिखोगे आगे, कोबाल्ट लिखोगे, एज इट इज लिखना है क्योंकि कॉम्प्लेक्स कैटायन है समझो। तो क्या लिखोगे, कोबाल्ट, कितना तीन। अब देखो ये क्या है ना नाइट्रेट है समझो, क्या है बेटा नाइट्रेट है, तो क्या लिखोगे इसको, क्या लिखोगे इसमें, सिंपली नाइट्रेट लिखोगे, जैसा है वैसे लिख दोगे। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। इसके अलावा फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। इसका लेवल टू प्रॉब्लम क्या है ना कि हम लोग अभी करेंगे अपने नेक्स्ट स्लाइड में या नेक्स्ट इनकमिंग लेक्चर में सीखेंगे। तब तक के लिए आप बने रहें। Okay, thank you.